योगेश नायर ने ये आविशकार किया है। की शिकायत रहने लगी। इसी समस्या से परिवार का गुजारा करना मुश्किल हो रहा था। इसी की चिंता में योगेश ने पढ़ाई के साथ साथ पिता का हाथ बंटाने की बात सोची और इसी दौरान उसने रिमोट से ट्रेक्टर चलाने का आविशकार कर दिखाया। एक आविशकार किया जिसमें खेत में एक जगह बैठ कर पिता क्टर से खेत की हखायी और जुताई कर सके। इसके लिए उसने एक ऐसा डिमोट तैयार किया जिससे पूरे क्टर की बिना चालक से हखायी और जुताई की जा सके। योगेश बताते हैं कि कुछ उपकरन उन्होंन बिना चालक के योगेश के पिता ट्रेक्टर से अपनी खेती का काम एक जगह बैठ कर कर सकते हैं इस आविशकार पर गरीब 47,000 रुपे का खर्चा आया योगेश के पिता ने भी इस दोनान उसका होसला बढ़ाया योगेश बताते हैं कि उनका सपना है कि वो देश की आर्मी के लिए कुछ उपकरण और मशीने बनाएं इसका पूरा प्लान भी योगेश के पास है लेकिन उसे इस काम में आर्थिक मदद की जरूरत होगी ब्यूरो रिपोर्ट पत्रिकार टीवी